नमस्कार दोस्तों, आप सभी को एक नए वीडियो में स्वागत है। आज मैं आप सभी को class 10th का मैथ का एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन के हल करके बताऊंगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो के लाइक और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो देखिए क्वेश्चन है, abhajya gunankhand vidhi से 8, 9 और 25 का मस और लस ज्ञात करना है। यानी क्या करना है, लस और मस ज्ञात करना है। किस विधि से? abhajya gunankhand vidhi से। देखिए लस मस संबंधित हमेशा क्वेश्चन एग्जाम में रहता है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले क्या करेंगे, जो संख्या है उसको abhajya gunankhand निकाल लेंगे। क्या निकाल लेंगे? abhajya gunankhand, क्योंकि abhajya gunankhand vidhi से निकालना है। तो देखिए 8 का abhajya gunankhand कितना होगा? 8 का abhajya gunankhand निकालने के लिए अभाज्य संख्या से भाग दीजिए तो 2 से लगेगा तो दो चौका आठ, फिर 2 से लगेगा तो फिर 2 से देंगे, दो दूना चार, फिर 2 से लगेगा तो दो एकम दो। समझ गए? 8 के निकाल लिए। और हम ऐसे निकाल के आपको इसलिए बताए ताकि आप बड़ी से बड़ी संख्या को आसानी से नि-, गुणनखंड निकाल सके। उसके बाद है 9, तो 9 का abhajya gunankhand निकालेंगे। तो 9 में देखिए 3 से लगेगा, तीन तिहाई नौ, फिर 3 से लगेगा, तीन एकम तीन, एक आ जाएगा तो छोड़ दीजिएगा। उसके बाद 25 है, 25 का गुणनखंड निकालेंगे, 5 का कितना हुआ पचास पच्चीस, फिर 5 से देंगे, पाँच एकम पाँच हो गया। अब देखिए क्या करना है, 8 के निकाले हैं तो कै गो दो आया है, 3 गो। 9 के कितना 3 आया है, 2 गो, और 25 के कितना है, 2 गो आया है। तो लिखेंगे 8 का गुणनखंड कितना है, दो गुने दो गुने दो। 9 का कितना है, 9 का है तीन गुने तीन गुने तीन। काफ़ी आसान है, ब-, बशर्ते आपको समझ में आना चाहिए। और 25 का कितना है, 25 का गुणनखंड है पाँच गुने पाँच गुने पाँच। समझ गए। अब क्या निकालना है, लस और मस, यानी LCM और HCF। तो चलिए सबसे पहले इसमें मस का रहा है तो मस हम निकाल लेते हैं। इसीलिए कितना 8, 9 और 25 का मस, मस यानी HCF कितना होगा। देखिए इसमें सबसे पहले देखिए जो कॉमन prime factor कौन है, कॉमन जो सभी में है। तो देखिए 2 इसमें है, इस दोनों में नहीं है। फिर देखिए 3 इसमें है, इस दोनों में नहीं है। 5 भी इस दोनों में नहीं है। तो देखिए कुछ नहीं रहेगा तो समझ जाइए एक सबका फैक्टर है, तो एक होगा ना, समझ गए। तो यहाँ लिखेंगे 1। जैसे यहाँ भी देखिए एक एक बचा है सब में, तो हम नहीं लिखे क्योंकि एक से लिखेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इसीलिए नहीं लिखे हैं। तो यहाँ कॉमन यहाँ कुछ नहीं ना दिखाई दे रहा है जो सभी में हो, तो नहीं है तो समझिएगा क्या है, एक है। तो 8 और 9 और 25 का मासा कितना हुआ, 1 हुआ। जैसे मान लीजिए यहाँ भी 2 रहता एगो, यहाँ भी एगो 2 रहता, यहाँ भी एगो 2 रहता, तो मसा कितना होता है? दो। समझ गए? अगर मान लीजिए यहाँ एगो दो रहता, एगो तीन रहता, फिर यहाँ भी एगो दो, एगो यहाँ तीन रहता, फिर यहाँ भी एगो दो, एगो तीन रहता, समझ गए? कॉमन हो जाता, तो दो और तीन में गुना कर देंगे, दो तिहाई छः हो जाता। तो मसा समझ गए। अब चलिए लस देखते हैं। आठ नौ और आठ नौ और पच्चीस का लस यानी LCM लस। तो देखिए लस भी समझना काफ़ी आसान है, आप देखते रहिए। देखिए यहाँ दो का गो है, तीन गो, यहाँ दो नहीं है, यहाँ भी दो नहीं है, तो सबसे अधिक घात कितना है? तीन है, यानी दो तीन बार ना है, तो यहाँ हम दो तीन बार लिखेंगे, समझे? जैसे हम आपको समझा देते हैं, जैसे मान लीजिए किसी का gunankhand में दो गो दो रहता और किसी का gunankhand में तीन गो दो रहता, तो अधिक पावर किसका होगा? इसका, तो ये वाला लिखेंगे, ये नहीं लिखेंगे, समझ गए? और इसको कभी भी नहीं लिखेंगे, जो अधिक पावर होगा उसको लिखेंगे। तो यहाँ तो अधिक पावर तीन है, इससे कम भी नहीं है और इससे ज़्यादा भी नहीं, तो ज़्यादा को देखना है, कम को नहीं देखना है। अब देखिए यहाँ भी तीन का एगो है, दो गो, इसके अलावा इस दोनों में नहीं है, तो दो गो तीन दे देंगे, समझ गए? जैसे मान लीजिए किसी का gunankhand में एक गो तीन रहता और किसी के gunankhand में फिर दो गो तीन रहता, किसी के gunankhand में मान लीजिए तीन गो तीन रहता, ये समझाने के लिए आपको दे रहे हैं। तो हम इस में देखिए सबसे अधिक पावर कितना है, इसमें एक गो है, इसमें दो गो है, इसमें क्या गो है, तीन गो, तो तीन वाला लिखते, समझ गए? तो यहाँ दो गो अधिक था तो दो वाला लिखे हैं। अब देखिए क्या गो पाँच है, दो गो पाँच है, तो इससे ज़्यादा तो कोई नहीं, इससे कम भी नहीं है, तो हम दो गो पाँच दे देंगे, समझ गए? अब इसको गुना कर दीजिए, ये हम समझाने के लिए लिखे, आपको ये लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो गुना कर दीजिए, कितना होगा, दो दूना चार, चार दूना आठ, आठ तिरी चौबीस, चौबीस में तीन से गुना करेंगे तो बहत्तर, बहत्तर में पाँच से गुना करेंगे, चलिए बहत्तर में पाँच से गुना कर लेते हैं, पाँच दूना दस, पाँच सते पैंतीस, एक छत्तीस, कितना आएगा, तीन सौ साठ आएगा। फिर तीन सौ साठ में पाँच से गुना करेंगे तो जीरो, छः पंचे तीस के जीरो, पाँच तीन पंद्रह तीन अठारह, यानी अठारह सौ आएगा, समझ गए? गुना आप कर लीजिएगा अपने तरीके से। तो इसका लस कितना हुआ, अठारह सौ हुआ। गुना आप अपने तरीके से कर लीजिएगा। ऐसे भी कर सकते थे, दो दूना चार, चार दूना आठ, आठ पंचे चालीस, चालीस पंचे दो सौ, फिर दो तिहाई छः सौ, छः तिहाई अठारह सौ। अपना तरीका है, आप अपने अपने तरीके से गुना कर सकते हैं। बस यही समझिए कि सभी को क्या करना है, गुना करना है। तो लस कितना आया, अठारह सौ, और मस कितना है, एक। तो आप इसी तरीके से इस टाइप के कोई भी क्वेश्चन को बना सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको जरूर समझ में आया होगा, और वीडियो पसंद आया तो वीडियो के लाइक और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि यह वीडियो आपको कैसा लगा। धन्यवाद।